हनी चिली पटेटो की ऐसी रेसिपी जिससे गारंटी क्रिस्पी बनेंगे, लंबे समय तक उनका कुरकुरापन बरकरार रहेगा और साथ ही अगर आप इनको स्टोर करके रखना चाहते हैं तो उसकी ट्रिक भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो सबसे पहले रेसिपी को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जल्दी से कर लो। दो बड़े साइज़ के आलूओं को छील के धो लिया है, उनकी साइड्स निकाल देंगे और साइड्स को आप सब्ज़ी वगैरह में यूज़ कर सकते हैं। आपको इनकी थिकनेस मोटी या पतली जैसी भी रखनी आप रख सकते हैं, मैं थोड़ा सा थिक ही रखती हूँ। तो सारे आलू कटने के बाद अब सबसे पहला स्टेप है कि इनको हमें अच्छे से वॉश करना है। तो इनको कम से कम दो से तीन बार पानी बदल के वॉश करेंगे जब तक कि सफ़ेद पानी आता रहेगा। ये देखिए सफ़ेद पानी आ रहा है, इसका मतलब इसमें भी स्टार्च है। अब मैं एक बोल से निकालकर दूसरे बोल में इसको डाल रही हूँ। इस तरीके से जब तक पानी में सफेदी सी आएगी आप इनको वॉश करेंगे। वॉश करने के बाद छान के इनको साइड में रख दें। अब मैंने एक पतीले में पानी गर्म किया है। जब पानी अच्छे से बॉईल होने लग जाएगा, इसमें कटे हुए आलू, थोड़ा नमक डाल देंगे। आलूओं को आपको 60 परसेंट तक कुक करना है, तो यानी कि जब आलू आधे से थोड़ा सा ज्यादा बॉईल हो, गैस को तुरंत बंद करके पानी से हटा दें, नहीं तो आलू गर्म पानी में रखे रखे थोड़ा ज्यादा मुलायम हो जाएँगे। अब हम बनाते हैं कॉर्नफ्लावर की स्लरी, जिसमें मैंने थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च मिलाई है। स्लरी को थोड़ा सा गाढ़ा ही रखना है। अब सबसे पहले आलू को देखिए, आलू इस समय गर्म ही है तो हम गर्म आलू ही यूज करेंगे। तो सबसे पहली लेयर स्लरी की होगी। स्लरी में आलू को अच्छे से डिप कीजिए और उसके बाद तुरंत ही इसको सूखे हुए ड्राई कॉर्नफ्लावर में कोट कर दीजिए।
इस तरीके
तरीके से करने से जब वो डबल लेयर उसके ऊपर आ जाती है तभी हनी चिली पटेटो बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं और लंबे समय तक बन, बने रहते हैं। और साथ ही फायदा ये होता है कि जो कॉर्नफ्लावर की लेयर है वो उसके ऊपर से हटती भी नहीं है। पहले मैंने एक करके दिखाया था, अब अगर आप चाहें तो सारे आलू भी कॉर्नफ्लावर की स्लरी में डिप कर सकते हैं, लेकिन बहुत ही हल्के हाथों से कीजिएगा, नहीं तो टूट जाएँगे। सारे अच्छे से कोट होने के बाद पांच से छह मिनट के लिए इनको एक बार साइड में रख दें। मैंने तेल गरम कर लिया है। तेल को मीडियम हॉट आपको रखना है।
और
आलूओं को हम फ्राई होने के लिए इसमें डाल देंगे। इस बात का ध्यान रखें कि आलूओं को तेल में डालने के तुरंत बाद आप इसको पलटेंगे नहीं। जब एक साइड से लेयर हल्की सी क्रिस्पी हो जाएगी उसके बाद ही आप इनको पलटना शुरू करें। तो मैं क्या करती हूँ, तेल में डालने के बाद कढ़ाई को हल्का सा शेक कर देती हूँ, जिससे कि ऑयल की एक लेयर आलूओं के ऊपर भी आ जाती है। देखिए आलू अब आधे से थोड़ा सा ज्यादा क्रिस्पी हो गए हैं या कहेंगे सिक गए हैं। इस स्टेज पे आप इनको चाहें तो स्टोर करके भी रख सकते हैं। इनको अच्छे से ठंडा करके आप फ्रीजर में रख दें और जब भी आपको हनी चिली पटेटो बनाने हैं निकालिए, थोड़ा सा इनको फ्राई कीजिए, सॉस में मिलाइए और आपके हनी चिली पटेटो तुरंत रेडी हो जाएँगे।
तो यहाँ
यहाँ पे मैंने आलूओं को और ज्यादा फ्राई कर लिया है, यानी कि आलूओं में बढ़िया गोल्डन सा कलर आ जाए तब तक उनको फ्राई करेंगे।
अब बना लेते हैं सॉस। पैन में तेल डालेंगे और इसमें कश्मीरी लाल मिर्च को थोड़ा छोटे-छोटे टुकड़ों में करके हम इसे मिला देंगे। साथ में पतला लंबा कटा हुआ अदरक मिलाएँगे, थोड़ा सा सौटे करेंगे। अब उसमें हम सारे सॉस मिला देंगे। मैंने यहाँ सॉस की जो क्वांटिटी मेंशन की है उससे ये हल्का तीखा बनेगा। आपको ज्यादा तीखा चाहिए तो red chilli sauce, Schezwan sauce और कश्मीरी लाल मिर्च की क्वांटिटी को हल्का सा बढ़ा सकते हैं। फ्राई किए हुए आलू और हल्का सा नमक डालें। ध्यान रखें कि नमक हमने स्लरी में और बॉईल करते समय भी मिलाया हुआ है। लास्ट में हनी मिलाएँगे, गैस को बंद कर देंगे। अगर आपके पास स्प्रिंग अनियन है तो बारीक काट के वो भी ऊपर से मिला दें। भुने हुए तिल के साथ इसको सर्व करें और लाइक शेयर सब्सक्राइब करने में कंजूसी मत करना।